वेलकम बैक फ्रेंड, मैं नंद श्रीवास्तव आपके YouTube channel Endless Study Center पे आप सभी दोस्तों का स्वागत करता हूँ। और जैसा कि आप लोगों की जो अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती की प्रक्रिया विज्ञप्ति जो कल आने वाली थी, वो विज्ञप्ति आज ही आ गई हुई है। और इसमें बहुत ही मतलब इम्पोर्टेंट चीज़ें आप लोगों को समझने लायक हैं। आपकी एक ज़रा से भी चूक जो है, हो सकता है कहीं ना कहीं ये वर्ड मैं नहीं बोलना चाहता हूँ, आपको हो सकता है अध्यापक बनने से वंचित रख सकती है। इसलिए आप मतलब विज्ञप्ति को या तो स्वतः बहुत केयरफुली पढ़ लीजिए ध्यानपूर्वक उसको, या तो फिर आप अगर किसी को फॉलो कर रहे हैं तो उसकी बातों को बहुत ध्यानपूर्वक सुनिए, क्योंकि इसमें अगर ज़रा से भी चूक कर देंगे तो आपको कहीं ना कहीं असफलता का सामना करना पड़ सकता है। तो चलिए अब हम लोग मतलब पॉइंट टू पॉइंट आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, कब आपकी काउंसलिंग होगी, ड्राफ्ट कितने का क्या बनवाना है, मतलब होल सोल सारी चीज़ों पर मैं डिस्कस करने वाला हूँ, तो आप लोग वीडियो अंत तक देखिएगा। देखिए विज्ञप्ति ये है और इसमें शासनादेश संख्या भी आपका लिखा हुआ है बारह सौ सड़सठ ऑब्लिक उनहत्तर डैश पाँच डैश दो हज़ार अठारह दिनांक अट्ठारह आठ दो हज़ार अठारह के अनुक्रम में उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद द्वारा संचालित परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में अड़सठ हज़ार पाँच सौ सहायक अध्यापकों की भर्ती के लिए मतलब ये पूरी चीज़ें लिखी हुई हैं। अब इसमें कौन कौन से प्रशिक्षण प्राप्त अभ्यर्थी जो पास हुए हैं, हो सकता है किसी ने कुछ और भी अपना प्रशिक्षण लगा रखा हो तो देख लीजिए, ये वही सिर्फ प्रशिक्षण प्रमाण पत्र मान्य होंगे। तो देखिए जो थोड़ा सा ब्लैक डार्क में है, यहाँ से हम लोग देखेंगे इस पॉइंट को जो कि इम्पोर्टेंट है। ये पॉइंट जो है आपका यहाँ से, जिन्होंने बीटीसी दो वर्षीय, इन्होंने बीटीसी किया हुआ है, उनका प्रशिक्षण मान्य रहेगा। दो वर्षीय बीटीसी उर्दू या जिसने उर्दू से बीटीसी किया हो, ठीक है, या फिर विशेष बीटीसी जिसने किया हो, या फिर भारतीय पुनर्वास परिषद द्वारा अनुमोदित विशेष शिक्षा में दो वर्षीय डिप्लोमा जिन्होंने किया हो, या फिर प्रारंभिक शिक्षा बीएलएड में चार वर्षीय उपाधि यानी बैचलर इन एलिमेंट्री एजुकेशन जो चार वर्ष का होता है, या फिर राष्ट्रीय अध्यापक परिषद द्वारा प्रारंभिक शिक्षा हेतु निर्धारित दो वर्षीय डिप्लोमा प्रशिक्षण उत्तीर्ण किया, उत्तीर्ण, उत्तीर्ण किया हो, यानी वही अभ्यर्थी मतलब जो जो इन्होंने मेंशन कर रखा है यही सिर्फ डिग्री मान्य होगी। और सरकार या भारत सरकार द्वारा संचालित एक से पाँच, एक से पाँच हेतु आयोजित प्राथमिक स्तर का अध्यापक पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण किया हो, यानी आपके पास या तो फिर सीटेट होना चाहिए या फिर आपके पास टेट होना चाहिए, यूपी टेट होना चाहिए, यानी आपके पास या तो यूपी टेट हो या सी टेट हो, लेकिन वन टू फिफ्थ का हो, ठीक है ना, यानी कक्षा एक से लेकर कक्षा पाँच तक की जो शिक्षक पात्रता परीक्षा होती है वो आपके पास होना चाहिए। ऐसा कोई वेरिएशन नहीं है कि सिर्फ आपके पास यूपी टेट ही हो या आपके पास सी टेट हो, दोनों में से कोई भी हो सकता है, ठीक। पहली चीज़ तो ये हो गई। फिर और हम लोग देखते हैं आगे क्या इसमें इम्पोर्टेंट चीज़ है। आप लोगों को सारी चीज़ पता है कि 21 आठ 2018 से आपके आवेदन अपराह्न यानी 12 बजे के बाद से स्टार्ट होंगे और कब तक होंगे, 28 आठ 2018 तक होंगे, ठीक है ना। और ये 28 को शाम 5 बजे तक ही साइट पर रहेगा, यानी उसके पहले आप सारी प्रक्रिया पूरी कर लीजिएगा। और फिर आगे हम लोग अगर देखें तो इसमें ये है एक चीज़ और सबसे अच्छी चीज़ इसमें इन लोगों ने लिख रखी है, लेकिन कुछ कैंडिडेटों के लिए बुरी भी खबर है कि इसमें आपको जो आपने अड़सठ हज़ार पाँच सौ लिखित परीक्षा के लिए आवेदन किया हुआ था, वो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, ठीक है ना, आप यहाँ देख सकते हैं, मैं आप लोगों को बता दूँ, इस लाइन में आप पढ़िए। ऑनलाइन आवेदन हेतु अड़सठ हज़ार पाँच सौ सहायक अध्यापकों की भर्ती हेतु आयोजित लिखित परीक्षा हेतु निर्गत किया गया अनुक्रमांक, यानी आपका जो अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक लिखित परीक्षा में रोल नंबर था, जन्मतिथि और मोबाइल संख्या को आपको यहाँ वेबसाइट में जो कॉलम दिया रहेगा वहाँ डालना रहेगा। उसके बाद आपकी जो मोबाइल नंबर डालेंगे उस पर एक ओटीपी आएगा और O T P one time password जो होता है, यानी आपके पास एक जो मोबाइल नंबर डालेंगे उस मोबाइल नंबर पे एक आपके पास कोड आएगा चार पाँच अंकों का। जब वो कोड जो है आप फिर से अपने साइट में डालेंगे, वहाँ ऑप्शन रहेगा, विकल्प बना रहेगा, तो उसके बाद फिर जो है फॉर्म खुल जाएगा नया। और फॉर्म खुलेगा तो उसमें आपने जो अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती परीक्षा के टाइम जो आपने इन्फॉर्मेशन फिलअप की हुई है वो सारी इन्फॉर्मेशन रहेंगी, लेकिन आप उसमें कोई एडिट नहीं कर सकते हैं, ठीक है। आपको नई चीज़ें बस मेंशन करनी रहेंगी, जैसे क्या-क्या चीज़ आपको भरना रहेगा अभी मैं आप लोगों को बता दूं। इसमें लिखा हुआ है, डिटेल्स में पूरा लिखा हुआ है। देखिए इसमें लिखा हुआ है कि ओटीपी प्राप्त होगा जिसे भरने पर ही वह आवेदन पत्र में वांछित प्रविष्टियों को पूर्ण कर सकेगा। विशेष रूप से उल्लेखनीय है कि सहायक अध्यापक पद पर नियुक्ति हेतु अभ्यर्थी को लिखित परीक्षा हेतु भरे गए आवेदन पत्र की प्रविष्टियां प्रदर्शित हो जाएंगी, यानी जो आपने पहले भरा हुआ है, जिसमें किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं किया जा सकेगा। जैसे कुछ हमारे यूट्यूब मेंबर भी थे, वो कह रहे थे कि जैसे उनके हाई स्कूल या किसी ट्वेल्थ या फिर ग्रेजुएशन में नंबर वगैरह शायद कुछ फॉल्ट हो गया है गलती से, मिस्टेक से, तो उसके लिए आपको एफिडेविट ही लगाना पड़ेगा, यहाँ से आपका कोई करेक्शन नहीं हो पाएगा, इन्होंने स्पष्ट लिख दिया हुआ है, ठीक है। उक्त के अतिरिक्त कतिपय अन्य वांछित प्रविष्टियों को अभ्यर्थी द्वारा भरते हुए आवेदन पत्र को पूर्ण करना होगा, यानी उसके बाद जो इन्होंने इन्फॉर्मेशन मांग रखी होगी, यानी जैसे अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती परीक्षा में आपके कितने नंबर आए हुए हैं, ठीक है, और अगर शिक्षा मित्र भाई हैं तो कितने वर्षों से वो काम कर रहे हैं, ठीक है ना। उसके बाद आपका कौन कौन से ज़िले में जो है आप वरीयता देना चाहते हैं, तो ये सारी चीज़ें आपको भरनी रहेंगी। इसमें देखिए लिखा हुआ है कि अड़सठ हज़ार सहायक अध्यापकों की भर्ती हेतु आयोजित लिखित परीक्षा में उत्तीर्ण इकतालीस हज़ार पाँच सौ छप्पन अभ्यर्थियों द्वारा मात्र एक ऑनलाइन आवेदन पत्र भरा जाएगा, यानी सिर्फ और सिर्फ आपको एक ही एप्लीकेशन फॉर्म भरना है, जिसमें वो प्रदेश के इच्छित जनपदों हेतु वरीयता क्रम का निर्धारण कर सकेगा तथा अपने गुणांक, भारांक एवं वरीयता एवं जनपद हेतु निर्धारित रिक्तियों के अनुरूप आवंटित जनपद के काउंसलिंग हेतु प्रभाग प्रतिभाग कर सकेगा। यानी आपको अपना अगर शिक्षा मित्र हैं तो भारांक वहाँ भरना रहेगा, जो डेट वगैरह वो मांग रखे होंगे, ठीक है। और आपको सबसे अच्छी चीज़ है कि आपको सारे जनपद वरीयता क्रम में आप अपना मतलब डाल सकते हैं वहाँ पे कि आप किस किस जनपद में जो है सीरियल वाइज रहेगा। और अब क्लियर हो गया कि पचहत्तरों जनपद का आपका रहेगा। आप जो जो जनपद चाहते हैं, जो जो क्या आप लोग सभी लोग पचहत्तरों जनपद का विकल्प भरिएगा।
भले आपको उस जनपद में नहीं जाना चाहते, लेकिन उसको सबसे लास्ट में कर दीजिएगा। ये मैं अपने चैनल की तरफ से आपको एक एडवाइस देना चाहूँगा, क्योंकि देखिए जॉब बहुत डिफ़िकल्ट से मिलती है, बहुत कठिनाई से मिलती है। आप इस परिस्थिति में पहुँचे होंगे, कैसे पहुँचे होंगे ये आपसे बेहतर कोई नहीं जान सकता है, ठीक है। आप जिस ज़िले को चाहते हैं उसको वरीयता क्रम में ऊपर रखिएगा, जो ज़िला नहीं चाहते उसको सबसे नीचे रख दीजिएगा, ठीक है ना। लेकिन आप विकल्प जो है सभी भरिएगा, जिससे ये ना रहे कि काश मैंने दो विकल्प और भरे होते तो मुझे वो मिल जाता, ठीक है ना। बात हमारी समझने की कोशिश करिए आप। तो चलिए ये बात हो गई और आगे हम लोग देखते हैं क्या-क्या भरा जाएगा। प्रतिभाग कर सकेगा। आहार पाए जाने के उपरांत अभ्यर्थी को उसी जनपद में नियुक्ति प्रदान की जाएगी। यानी जिस जनपद में और जितने लोगों ने उस, किस मान लीजिए कोई लखनऊ के ले लीजिए, सपोज करिए आप लोग, तो लखनऊ में से आपने आवेदन किया, कुछ और अभ्यर्थियों ने आवेदन किया, यदि आपका गुणांक वहाँ फिट बैठ रहा है तो आपको उसी जनपद में जो है नियुक्ति प्रदान की जाएगी और आपको वहीं पर जो है अपनी काउंसलिंग करवानी रहेगी। और आगे देखते हैं, अभ्यर्थियों को नियुक्ति हेतु आयोजित काउंसलिंग में अपने समस्त शैक्षिक ऑब्लिक अन्य मूल अभिलेख, उसकी दो सेट स्वप्रमाणित छाया प्रति। देखिए सबसे पहली चीज़, काउंसलिंग में जाने के लिए, जो कि काउंसलिंग की डेट आप लोगों को पता है एक सितंबर से लेकर तीन सितंबर तक आपकी काउंसलिंग होगी और ये काउंसलिंग की सूचना आपको आ, साइट से ही प्राप्त होगी कि आपका गुणांक जो है किस जनपद में फिट हो रहा है, ठीक है ना। ऐसी कोई व्यवस्था वो साइट में करेंगे, आपको हर जनपद में जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आपको जिस ज़िले में जाना है वहाँ पर अपने समस्त शैक्षिक ऑब्लिक अन्य मूल अभिलेख, यानी आपके पास जितने शैक्षिक अभिलेख आपके पास हैं, जैसे high school, inter, graduation, graduation में आपकी डिग्री मार्कशीट दोनों हो जाएगी, हाई स्कूल में भी सेम सारी चीज़ रहेगी। आपके बीटीसी में चारों सेमेस्टर के सारे अंक पत्र, प्रमाण पत्र, टेट है आपका, यूपी टेट है तो यूपी टेट का अंक पत्र प्रमाण पत्र एक ही होता है। अगर आपका सी टेट है वन टू फिफ्थ का तो उसमें अंक पत्र प्रमाण पत्र अलग अलग होता है, तो प्रयास ये करिएगा अगर दोनों होगा तो दोनों ले जाइएगा, अदरवाइज अगर प्रमाण पत्र होगा तो सो बेटर है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हो गई समस्त शैक्षिक अन्य मूल अभिलेख में। एक चीज़ और, आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट हो जाएगा, ठीक है ना, आपका करेक्टर सर्टिफिकेट हो जाएगा। और, और इसमें इन्होंने लिखा हुआ क्या क्या लिखा हुआ देखिए, मूल अभिलेख हो गया, उसकी दो सेट स्वप्रमाणित छायाप्रति, यानी उसको दो सेट में आप लोग कर लीजिएगा सारे डॉक्यूमेंट की, और स्वप्रमाणित यानी सेल्फ अटेस्टेड रहेगा आपका, आपको खुद ही प्रमाणित करना रहेगा, स्वप्रमाणित लिख दीजिएगा, उसके नीचे अपने साइन बना दीजिएगा, ठीक है। और उसके बाद चार पासपोर्ट साइज़ फ़ोटोग्राफ, आपको चार पासपोर्ट साइज़ फ़ोटोग्राफ होने चाहिए। प्रयास ये करिएगा जो आपने लिखित परीक्षा में अगर आपके आपके पास वही फ़ोटो है जो आपने लिखित परीक्षा में लगाए हुए थे या टेट में लगाए हुए थे तो वही ले जाइएगा। अगर वो नहीं है तो कोई ऐसा इशू नहीं है, आप रिसेंट का मतलब एक क्लियर फ़ोटोग्राफ जो होना चाहिए वो कलर फ़ोटोग्राफ लेके जाइएगा, ठीक है। और उसके बाद फिर है एक चीज़ और इसमें, जैसे सभी लोग कह रहे थे कि कोई चार्ज नहीं लगेगा, तो देखिए चार्ज यहाँ पे मेंशन है। आपको एक बैंक ड्राफ्ट बनवाना रहेगा और बैंक ड्राफ्ट किसके नाम से रहेगा आप यहाँ देख सकते हैं।
सचिव उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद इलाहाबाद के नाम से, यानी इस नाम से जो इतना नाम दिया हुआ है यहाँ से यहाँ तक, सचिव उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद इलाहाबाद, इस नाम से जो है निर्धारित आवेदन शुल्क, अगर आप सामान्य और ओबीसी में आ रहे हैं तो पाँच सौ रुपये, अगर आप अन्य कैटेगरी अनुसूचित जनजाति में आ रहे हैं तो दो सौ रुपये, और अगर हैंडीकैप कोई कैंडिडेट ऐसा है तो उसके लिए निःशुल्क, उसके लिए कोई चार्जेबल नहीं है। तो अगर आप जनरल ओबीसी हैं तो पाँच सौ रुपये का बैंक ड्राफ्ट किसके नाम से, सचिव उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद इलाहाबाद। और अगर एस सी एस टी में कैंडिडेट आ रहे हैं तो उनके लिए दो सौ रुपये, और किस नाम से, सचिव उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद इलाहाबाद के नाम से जो है बैंक ड्राफ्ट लेकर जाइएगा। यानी डॉक्यूमेंट की दो सेट हो गई आपकी, चार फोटोग्राफ्स हो गए, ठीक है ना। और उसके बाद आपको बैंक ड्राफ्ट लेके जाना रहेगा, बैंक ड्राफ्ट की फ़ोटोकॉपी अपने पास रख लीजिएगा। नियुक्ति होने वाले अध्यापक अध्यापिकाओं के अंतर जनपदीय स्थानांतरण नहीं किया जाएगा। यानी ऐसा नहीं है कि आप जैसे मान लीजिए किसी जनपद में नियुक्त हो जाइए, उसके बाद फिर आप कहिए कि नहीं मैं दूसरे जनपद में जाना चाहता हूँ, तो ऐसा नहीं हो पाएगा। और फिर उसके बाद और बाकी सारी इन्होंने ये कोई इंपॉर्टेंट चीज़ें नहीं है, तो इतनी बेसिक चीज़ें हो गई। अगर फिर भी आपको कोई कन्फ्यूजन लग रही हो तो आप कमेंट बॉक्स में मैसेज कर सकते हैं। ये ऑफिशियल विज्ञप्ति है, ठीक है ना। इसमें इन्होंने जो जो इन्फॉर्मेशन मांगी हुई है वो वो चीज़ आपको एसेंशियली ले ही जाना है। अगर इसके बाद आपको कोई चीज़ मतलब इन्होंने जो मेंशन नहीं कर रखा है, अगर वो आप चीज़ नहीं भी ले जाते तो चल जाएगा, लेकिन इन्होंने जो चीज़ें कही हुई हैं उसको ले जाना कंपलसरी है। और सारी चीज़ें आप प्रिपेयर धीरे धीरे कर लीजिए, क्योंकि सारा चीज़ इन्होंने बता दिया अभी से ही। तो जैसे ही आपकी वेबसाइट ओपन होती है ट्यूसडे से, तो आप जो है आवेदन अपना स्टार्ट कर दीजिएगा। एक दो दिन हो सकता है साइट थोड़ी बिजी भी जाए, क्योंकि बहुत ज़्यादा उस पर लोड हो जाएगा। तो मेरे चैनल की तरफ से आप सभी लोगों को बेस्ट विशेष, आप लोगों को जल्द से जल्द ज्वाइनिंग मिले, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों, थैंक यू.